प्यारे बच्चों, आप लोगों के बोर्ड के एग्ज़ाम नज़दीक हैं और science में से केमिस्ट्री में से what happen when जरूर आते हैं, बहुत ही ज़्यादा एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। तो मैं आपको आज कुछ what happen when की केमिकल रिएक्शंस कराऊंगा और जो बची हुई रिएक्शंस है मैं आगे आपको कल कराऊंगा। हाँ, तीन चार वीडियो होंगी इसकी, कुल दस या पंद्रह मिनट की, डेली देखना है इसको, कंप्लीट हो जाएगा। अब oxidation of methane first question है, यानी इसका मतलब ये है सिंपल सा, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, मीथेन की रिएक्शन करनी है ओजोन के साथ। मिथ से पता पड़ रहा है एक कार्बन है, मीथेन है ये, तो ये हो गया सी एच फोर, इसकी रिएक्शन होगी ozone, it mean O three के साथ। देखिए जब भी मीथेन की रिएक्शन ओजोन से कराई जाएगी, क्या करा रहे हैं हम लोग, ऑक्सीडेशन करा रहे हैं, तो ऑक्सीडेशन का सिंबल ये रहा, ठीक। तो यहाँ हमेशा फॉर्मेल्डिहाइड बनेगा एच सी एच ओ, साथ में वाटर बनेगा एच टू ओ और कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस होगी। ये एरो का सिंबल जो होता है वो ऊपर की ओर, वो गैस का होता है। तो याद रखना मीथेन की रिएक्शन ओजोन के साथ कराई जाएगी तो फॉर्मेल्डिहाइड बनेगा, एच टू ओ होगा और ये गैस निकल जाएगी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अब इसको बैलेंस करना है, यहाँ देखते हैं प्रोडक्ट में दो कार्बन है, फर्स्ट सेकंड, तो यहाँ पर आप टू लगा देंगे कार्बन से, टू की मल्टीप्लाई कर देंगे। फिर देखते हैं यहाँ इसको बैलेंस करते हैं, एच हमारे एट, फोर टू या एट, तो एच दो और दो चार, थ्री हम कर देते हैं थ्री की मल्टीप्लाई, ठीक, थ्री मल्टीप्लाई करने पर एच क्या हो गया हमारे एट हो गए। अब एच एट हो गया, ऑप्शन कितनी हो जाती है यहाँ पर थ्री फाइव सिक्स सेवन, यहाँ पर कितनी ऑप्शन तीन, टू की मल्टीप्लाई करी और एक करी, सेवन हमारी पूरी हो चुकी है। एच सी एच ओ का नेम है फॉर्मेल्डिहाइड, फॉर्मेल्डिहाइड। हम नेक्स्ट रिएक्शन लेते हैं। लिखा हुआ excess amount of ethyl alcohol is heated with concentrated sulphuric acid. तो इसका जो आंसर देखिए, excess amount of ethyl alcohol, सबसे पहले याद रखिए एथिल अल्कोहल का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है, तो वो होता है बेटा आपका C two H five O H plus with heated concentrated sulphuric acid, तो sulphuric H two S O four को सल्फ्यूरिक एसिड कहते हैं। तो सबसे पहले ये रिएक्शन होगी नाइन्टी या हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर। देखिए इसमें होगा ये इधर से यहाँ से ओ एच और एच टू एस ओ फोर का एक एच, वाटर बना लेंगे और बचा हुआ एच एस ओ फोर और सी टू एच फाइव, तो ये होगा C two H five H S O four. Again समझ लीजिए, यहाँ से ब्रेक होगा और C H C H two S O four break होगा आपका एच और एच एस ओ फोर में से, ये ओ एच और ये एच, एच टू ओ बनाएंगे और सी टू एच फाइव और एच एस ओ फोर मिलके C two H five, C two H five H S O बना लेंगे। इसका नाम है एथिल हाइड्रोजन सल्फेट। उसने बोला था excess amount of ethyl alcohol, तो इसका मतलब ये रहा कि C two H five O H दोबारा आएगा और फर्स्ट रिएक्शन में जो प्रोडक्ट बना था main product C two H five H S O four को अगेन लिया जाएगा और इस रिएक्शन का टेम्परेचर होगा 140 डिग्री सेल्सियस। तो इस केस में ये होता है सी टू एच फाइव का एच और ये एच एस ओ फोर, इनको रिमूव कर दीजिए, मतलब एक साथ जोड़ दीजिए, तो ये बन चुका होगा H two S O four plus C two H five O और सी टू एच फाइव एक साथ आ जाएगा, C two H five O C two H five. तो इस रिएक्शन का नाम, इस रिएक्शन, इसका जो प्रोडक्ट बना है इसका नाम है डाई एथिल ईथर और इसमें जो प्रोडक्ट बना है आपका ये बन रहा है मेन। अब चलते हैं आज की नेक्स्ट रिएक्शन पर। थर्ड है सुक्रोज इज फर्मेंटेड. सुक्रोज को जो फर्मेंट किया जाएगा तो इसमें क्या बनेगा? देखिए सुक्रोज का जो फॉर्मूला होता है वो होता है C twelve H twenty two O eleven. इसको फर्मेंट करने के लिए इसमें वाटर को मिलाया जाएगा, इसे डाइल्यूट हो जाए और इसको इसमें डाला जाएगा फर्मेंटेशन, ये फर्मेंटेशन रिएक्शन होगी, इसमें डाला जाएगा इन्वर्टेज, इन्वर्टेज एंजाइम। अब होगा ये कि जब हम सुक्रोज का फर्मेंटेशन करते हैं तो ये दो प्रोडक्ट में डिवाइड हो जाती है। पहला प्रोडक्ट होगा C six H twelve O six, दूसरा होगा C six H twelve O six. First product का नाम होगा ग्लूकोज, दूसरे का नाम होगा फ्रक्टोज। ओके ठीक, अब ये यहाँ पर रुकेगी नहीं, हम क्या करेंगे ग्लूकोज को लेंगे, यानी C six H twelve O six को लेंगे और फिर से इसके अंदर जाइमेज एंजाइम डालेंगे, तो ये जो ग्लूकोज थी वो ब्रेक हो जाएगी एथिल अल्कोहल में, C two H five O H plus two C O two. इसको बैलेंस करने के टू की मल्टीप्लाई कर देंगे और कार्बन डाइऑक्साइड में टू की मल्टीप्लाई कर देंगे। तो अब ये बैलेंस हो चुकी है अच्छी तरह। तो तीनों रिएक्शन समझ में आई। तो आज मैं इतना ही रखूँगा और कल मैं आपको फिर पांच रिएक्शन कराऊंगा, टोटल एट रिएक्शन हो जाएंगे हमारी।